हेलो दोस्तों दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे दोस्तों कि dc motor कितने टाइप्स के होते हैं तथा उनकी वर्किंग क्या होते हैं। काफ़ी इलेक्ट्रो इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि दोस्तों कि dc motor क्या है तथा dc motor के कितने टाइप्स है, जो स्पेशल कौन सी motor होती है जो अधिकतर इंडस्ट्रीज में यूज किया जाता है। यह क्वेश्चन काफ़ी आपके इंटरव्यू में पूछ लिया जाता है या फिर किसी एग्जाम में भी पूछ लिया जाता है कि dc motor कितने टाइप्स के होते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली सभी वीडियो आपको मिल जाए। सबसे पहले हम बात करें दोस्तों कि जो dc motor होती है वह डीसी सप्लाई चलती है, जबकि हमारी एसी motor एसी सप्लाई चलती है। अब बात करें दोस्तों dc motor में हम कितने टाइप्स से होते हैं। मेनली अगर देखें दोस्तों कि dc motor कई टाइप्स के होते हैं। जैसे हमारे पास मान लीजिए कि होता है कि परमानेंट मैग्नेट dc motor होता है, separately excited dc motor, self excited dc motor, shunt wound dc motor, series wound dc motor and compound wound dc motor, short wound dc motor, long shunt dc motor, differential compound dc motor. या मेनी टाइप्स की dc motor हम मिलती हैं। जबकि हमारे मान लीजिए कि हमारे कई टाइप की dc motor, लेकिन हम दोस्तों मैक्सिमम हमारे जो यूज में आती है, मतलब मैक्सिमम जो इंडस्ट्रीज या घरों में हमें यूज किए जाते हैं वह होती है मेनली दोस्तों चार प्रकार के होते हैं। मतलब फोर टाइप्स के मेनली dc motor को माना जाता है। अगर फोर टाइप्स में देखें तो यह होता है परमानेंट मैग्नेट dc motor, यह मेन मेन motor होता है। जबकि हमारे पास shunt wound dc motor main होता है तथा सीरीज वाउंड dc motor तथा एक होता है हमारे पास compound wound dc motor. Maximum इसी का यूज यूज हमारे इंडस्ट्रीज में या हमारे कि, किसी भी इंटरव्यू में आपसे पूछ लिया जाता है कि मेनली फोर टाइप्स के motor का हमारा मैक्सिमम यूज किया जाता है। चलिए अब देखते हैं कि, कि कौन कौन सी motor के क्या वर्क है तथा उनका एप्लीकेशन क्या होता है, मतलब कहाँ पर यूज किया जाता है। फर्स्ट हम बात करेंगे दोस्तों कि परमानेंट मैग्नेट dc motor क्या होते हैं, मतलब पीएमडीसी motor जो होती है वह अधिकतर हम देखें तो जहां हमारे डीसी मतलब छोटे छोटे motor की ज़रूरत होती है, मतलब स्मॉल motor की रिक्वायरमेंट जहां पर होती है हम वहां पर पीएमडीसी motor का यूज किया जाता है। इसमें दोस्तों जो फील्ड फ्लक्स जनरेट करने के लिए, मतलब फील्ड फ्लक्स जनरेट करने के लिए एक फील्ड वाइंडिंग नहीं किया जाती, बल्कि इसमें देखते हैं परमानेंट मैग्नेट का यूज किया जाता है, मतलब परमानेंट मैग्नेट का यूज करके फील्ड फील्ड फ्लक्स को जनरेट किया जाता है। तथा इसमें देखें दोस्तों इसमें इसमें परमानेंट मैग्नेट का यूज तो किया जाता है जी, लेकिन लेकिन इसमें दोस्तों आर्मेचर वाइंडिंग होता है, आर्मेचर वाइंडिंग होता है, लेकिन फील्ड वाइंडिंग की हमारी नेसेसरी नहीं रहती है। या या मैक्सिमम देखें तो स्मॉल motor के जहाँ हमारी रिक्वायरमेंट होती है वहाँ होती है, मतलब जहाँ पर ये भी बोल सकते हैं जहाँ पे हमारे पर बहुत मिनिमम कंट्रोल की ज़रूरत होती है, मतलब जहाँ तक बहुत कम ही कंट्रोल की ज़रूरत हो वहाँ होती है। मतलब जैसे ऑटोमोबाइल सेक्टर में हो गया, मतलब ऑटोमोबाइल सेक्टर में यूज हो गया, हॉट ब्लोअर में हो गया, जहाँ पर कंट्रोल कम की ज़रूरत होती है, मतलब छोटी motor यूज करते हैं लेकिन कम कंट्रोलिंग के लिए होते हैं। मान लीजिए एयर कंडीशनर में हो गया, कंप्रेसर में, कम कंप्रेसर में नहीं मान सकते हैं, लेकिन कंप्यूटर के डिस्क ड्राइव, मतलब कंप्यूटर के जो डिस्क ड्राइव होता है उसमें हम उसमें हम पीएमडीसी motor का यूज कर लेते हैं।
नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों कि सीरीज वाउंड dc motor क्या होती है। अब सीरीज वाउंड dc motor की बात आ गई तो सीरीज वाउंड में देखें तो इसमें जो फील्ड वाइंडिंग होती है, जैसे कि आप जानते हैं कि जो dc motor होती है उसमें एक होती है फील्ड वाइंडिंग होती है तथा एक होती है आर्मेचर वाइंडिंग। और आर्मेचर वाइंडिंग हमेशा रोटर पे की जाती है, फील्ड वाइंडिंग मतलब स्टेटर पे की जाती है। अगर फील्ड वाइंडिंग देखें तो ये फील्ड वाइंडिंग आर्मेचर की सीरीज में जोड़ते हैं, मतलब हमारा जो आर्मेचर होता है उसके सीरीज में हम फील्ड वाइंडिंग को जोड़ के प्लस माइनस निकाल लेते हैं, जो जो हमारे सीरीज वाउंड dc motor कहलाती है, मतलब फील्ड सीरीज वाउंड कहलाती है। लेकिन इसमें देखें तो इसमें अगर फील्ड वाइंडिंग को आर्मेचर से जोड़ सीरीज में जोड़ने से यह फ़ायदा होता है कि इसमें जो आर्मेचर में टोटल करंट फ्लो होगी, मतलब जो पूरी करंट फ्लो होगी और फील्ड वाइंडिंग के थ्रू फ्लो फ्लो होगी, जिससे अधिक से अधिक करंट को हम फ्लो कराएंगे, करंट अधिक से अधिक फ्लो कराएंगे दोस्तों तो इसमें हाई टॉर्क जनरेट होगा, मतलब हाई टॉर्क की हमें प्राप्त होता है, मतलब हाई टॉर्क हमें रिक्वायर्ड होती है, वहाँ पर हमें dc motor का यूज किया जाता है। मतलब देखें दोस्तों कि इसमें ज़्यादातर ज़्यादातर ये दोस्तों जो कि क्रेन में जैसे हम यूज कर लेते हैं, क्रेन में होगा जो हाई टॉर्क की ज़रूरत होती है, हॉइस्ट हो गया हमारे पास, हॉइस्ट हो गया या फिर इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन हो गया, जहाँ पे हमारे high amount of high amount में हमारे टॉर्क की ज़रूरत होती है, मतलब हाई अमाउंट में लोड की ज़रूरत, लोड उठा सकते हैं। इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन हो गया, एयर कंप्रेसर हो गया, एयर कंप्रेसर हो गया हमारे पास। इसमें दोस्तों जो स्पीड होती है, मान लीजिए हमारी जो स्पीड होगी वह लोड के साथ हमारा वेरी करना, मतलब लोड के साथ हम स्पीड को चेंज कर सकते हैं, इसलिए dc motor मैक्सिमम हाई मतलब अधिक से अधिक जगहों में यूज किया जाता है, जो मतलब भारी भारी भरकम चीज़ उठाने में हो गया, फिर ले जाने में हो गया, उसमें हम डीसी series motor का यूज किया जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों डीसी मतलब डीसी shuntmotor, मतलब शंट वाउंड dc motor, जिसे हम डीसी shuntmotor बोलते हैं। चलिए इसको देखते हैं क्या होता है। शंट वाउंड में देखें तो जो जिसकी फील्ड वाइंडिंग होती है, फील्ड वाइंडिंग हमारे आर्मेचर के पैरेलली कनेक्ट होती है, मतलब आर्मेचर के पैरेलली कनेक्ट होने क्या फ़ायदा है कि जो आर्मेचर में टोटल वोल्टेज होगा वह फील्ड वाइंडिंग के थ्रू जाएगा, मतलब वोल्टेज अंदर पैरेलली फील्ड वाइंडिंग के थ्रू आर्मेचर में जाएगा। इससे यह फ़ायदा होगा। जहाँ पर हम दोस्तों इसका यूज देखें तो इसका यूज होता है जहाँ पर हमें स्टेबल स्पीड की ज़रूरत है, मतलब स्टेबल स्पीड की ज़रूरत, मतलब एक समान स्पीड हमारे जो है ज़रूरत है, वहाँ हम डीसी shuntmotor का यूज किया जाता है। इसमें देखिए दोस्तों डीसी shuntmotor का यूज तो किया जाता है, लेकिन यहाँ और कहाँ पे यूज होता है, मान लीजिए मैं सेंट्रीफ्यूगल पंप हो गया, सेंट्रीफ्यूगल सेंट्रीफ्यूगल पंप हो गया, लिफ्ट हो गया, लिफ्ट हो गया जहाँ एक एक समान स्पीड में हमारी चलती है, लाइथ मशीन भी एक एक स्पीड से चलती है, ब्लोअर हो गया, ब्लोअर हो गया हमारे पास, फैन हो गया, फैन हो गया, कन्वेयर भी हमारी स्पीड स्पीड मतलब कंट्रोल रहती है, मतलब एक समान स्पीड रहती है, वहाँ पर डीसी shuntmotor का यूज कर, कर किया जाता है। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे दोस्तों प्रॉपरली पूरा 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 न्यूमेरिकली टाइप से हम देखेंगे पूरे मोटर्स का यूज क्या क्या होता है। लेकिन इसमें हम वीडियो देख लें कि मेनली क्या यूज होता है तथा इंटरव्यू में आपसे पूछ लिया जाए, जाए तो DC motor, series motor, DC shunt motor का आप बता सकते हैं। अब नेक्स्ट देखें वो दोस्तों हमारे पास एक motor और बचती है, वो क्या होती है दोस्तों कंपाउंड वाउंड dc motor. मतलब कंपाउंड वाउंड dc motor में होता है जिसमें दो फील्ड वाइंडिंग का यूज करके एक आर्मेचर वाइंडिंग का यूज किया जाता है। जैसे हमारे पास अगर दोस्तों या इसी, इसी को हम दोस्तों long shunt, long shunt compound compound motor बोल सकते हैं। शॉर्ट शंट मतलब आर्मेचर की जितना पास में रखेंगे उसी के हिसाब से हम बोलते हैं। मतलब फील्ड वाइंडिंग को जिस टाइप से रखेंगे उसी को compund motor भी बोला जाता है। मतलब इसमें सीरीज, सीरीज प्लस शंट दोनों का मिक्सचर होता है, दोनों का मिक्सचर करके हम compund motor यूज किया जाता है। इसमें देखें, इसमें ये, इसमें हमारे लगाने की यह फ़ायदा है motor के, इसमें हाई स्टार्टिंग टॉर्क मतलब स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा हाई टॉर्क की ज़रूरत होती है, वहाँ पर हम इस motor का यूज किया जाता है। तथा इसमें हम स्पीड रेगुलेशन का भी हमें काफ़ी फ़ायदा होता है, मतलब स्पीड रेगुलेट कर सकते हैं। तथा इसमें कोई स्पीड रेगुलेशन का कर सकते हैं तो इससे हमारे कंट्रोलिंग में भी काफ़ी आसान होता है, मतलब इसे कंट्रोल, कंट्रोलिंग में भी यूज किया जाता है। इसका यूजेज देखें दोस्तों, तो इसका यूजेज हमारे ज़्यादातर एलिवेटर में यूज होता है, मतलब एलिवेटर में होता हो गया, स्टील रोलिंग मिल्स में देख सकते हैं, इंडस्ट्रीज में अगर आपने देखा होगा तो स्टील रोलिंग मिल्स हो गया, प्रिंटर प्रेस हो गया, प्रिंटर प्रेस हो गया, या मिक्सचर हो गया, ऐसे ऐसे मतलब स्पीड जहाँ पर हाई स्टार्टिंग टॉर्क की ज़रूरत होती है हमें कंपाउंड dc motor का यूज किया जाता है। इस तरह मेनली फोर टाइप्स के dc motor के यूज हमने देखा है दोस्तों कि इसका मेनली एप्लीकेशन क्या है तथा यह कैसे वर्क करता है। हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे दोस्तों कि प्रॉपरली सीरीज वाउंड motor के पर्सनली वीडियो बनाएंगे। ऐसे वीडियो देखने के लिए दोस्तों हमारे चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you. अब दोस्तों हमने मेनली फोर टाइप्स की dc motor का यूज देख लिया है तथा ऐसे ही electrical वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.